भारत सहित पूरी दुनिया में महिलाओं ने अपनी राजनीतिक इच्छाशक्ति के दम पर एक अलग पहचान बनाई है। किसी ने दक्षिण भारत की फिल्मी दुनिया तो किसी ने राजनीति में आने से पहले फैशन वर्ल्ड, सोशल सर्विस में लोगों के बीच अपनी अलग ही पहचान बनाई है। बात करें राजनीति की तो अक्सर पुरुषों को ही देखा गया है, लेकिन समय के साथ साथ इसमें भी महिलाओं की भागीदारी बढ़ती गई। हम यह बात कर रहे हैं ऐसी महिला राजनेताओं की जो दिखने में भी बेहद खूबसूरत हैं। ऐसी महिलाएं आपने मॉडल या बॉलीवुड में ही देखी होंगी, लेकिन हम जिन्हें दिखाने जा रहे हैं वो भी किसी मॉडल से कम नहीं हैं। इनमें से कुछ तो अपनी खूबसूरती के चलते भी चर्चाओं में रहती हैं। आइए देखें ऐसी ही महिला राजनेताओं की एक लिस्ट। नंबर एक, दिव्या स्पंदना। तैंतीस साल की रम्या उर्फ दिव्या स्पंदना कर्नाटक से ताल्लुक रखती हैं और इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी से महिला नेता हैं। राजनीति में कदम रखने से पहले दिव्या ने फिल्मों में अपनी अदाकारी से दक्षिण भारत के दर्शकों का खूब मनोरंजन किया। नंबर दो, अंगूरलता डेका। ये हैं असम की भारतीय जनता पार्टी की खूबसूरत महिला नेता। इसके साथ ही अंगूरलता मॉडल और एक्ट्रेस हैं और कई बंगाली व असमिया फिल्मों में काम कर चुकी है। अंगूरलता डेका एक्ट्रेस होने के साथ साथ डायरेक्टर भी हैं। इन्होंने कांग्रेस के गौतम बोरा को हराया है। अंगूरलता ने जिस सीट से जीत हासिल की वहां मुस्लिमों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ बांग्लादेश से भारत आए हुए लोगों की संख्या भी काफ़ी ज़्यादा है। नंबर तीन, नगमा। ये फिल्मों में दमदार एक्टिंग से भी दिलों पर राज कर चुकी है। इकतालीस साल की नगमा कांग्रेस पार्टी से महिला नेता हैं। नंबर चार, शाइना एनसी। शाइना एनसी एक फैशन डिजाइनर है। वह वर्तमान में भाजपा महाराष्ट्र इकाई में प्रवक्ता और सामाजिक कार्यकर्ता भी हैं। ये एनजीओ भी चलाती है। उनके पिता भूतपूर्व शेरिफ है। नंबर पाँच, अलका लांबा। आम आदमी पार्टी की नेता अलका लांबा ने अड़तीस साल में ही राजनीति ज्वाइन कर ली। इससे पहले Alka Delhi university students union की अध्यक्ष भी रह चुकी हैं। तेजतर्रार छवि के अलावा अलका की खूबसूरती के भी चर्चे होते हैं। नंबर छः, डिम्पल यादव। बात जब खूबसूरत महिला राजनेताओं की होती है तो यूपी के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव की पत्नी डिम्पल यादव का नाम जरूर आता है। डिम्पल यादव कन्नौज से निर्विरोध सांसद चुनी गई हैं। उनके तीन बच्चे हैं, अदिति, टीना और अर्जुन। नंबर सात, श्रुति चौधरी। हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री बंसीलाल की पोती श्रुति चौधरी कांग्रेस नेता हैं। वह भिवानी से सांसद भी हैं। नंबर आठ, ज्योति मिर्धा। राजस्थान की ज्योति मिर्धा नागौर से सांसद रह चुकी हैं। एसएमएस मेडिकल कॉलेज जयपुर से एमबीबीएस ज्योति पेशे से डॉक्टर हैं। पंद्रहवीं लोकसभा में पहली बार वो सांसद बनी।